हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में लोग बात करने वाले टी ट्वेंटी I series के थर्ड और लास्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है West Indies women's versus Pakistan women's, इन दोनों टीम्स के बीच में। दोस्तों ये मैच आज रात को साढ़े ग्यारह बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है Sir Vivian Richard Stadium, North Sound, Antigua. तो दोस्तों फर्स्ट मैच इसी वेन्यू पे होता, फिर सेकंड मैच होता कूलिज ग्राउंड एंटीगा में, और ये थर्ड मैच फिर से सेम वेन्यू पे होने वाला है Sir Vivian Richard Stadium, North Sound, Antigua में। ठीक है, पिच रिपोर्ट पे बात करेंगे, दोनों टीम्स के एक्सपेक्टेड चेंजेस पे हम लोग बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले करोगे क्या, सिंपली Telegram Channel से आप लोग ज्वाइन हो जाओ। अगर आपको याद है दोनों मैचेस हमारे लिए बहुत अच्छे रहे, फर्स्ट मैच हो सेकंड मैच हो, दोनों में हम लोगों ने अच्छा किया है। कोशिश रहेगी कि थर्ड मैच भी हमारे लिए बहुत अच्छा जा रहा है। Final updates Telegram Channel पे मिलते हैं, तो Telegram Channel की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, ज्वाइन जरूर हो जाना। पिच रिपोर्ट की अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे देखो ऑलमोस्ट ड्राई पिचेस देखने को मिलती है वेस्ट इंडीज में मोस्टली, और यही कुछ आप लोगों को दोनों मैचेस में देखने को मिला है। ज़्यादा स्कोर बना नहीं है और दोनों मैचेस में वेस्ट इंडीज ने पहले बैटिंग करी है 136 रन और 125 रन, पाकिस्तान वुमेन्स 126 रन और 103 रन, और यहाँ पे बारिश की वजह से पूरा मैच हो नहीं पाया था, बट फिर भी वेस्ट इंडीज वुमेन के जीतने के ज़्यादा चांसेस रहे थे। अगर आप लोग विकेट्स की देखोगे बात तो चार विकेट स्पिनर्स को मिली थी फर्स्ट मैच में, सेकंड मैच में भी चार विकेट स्पिनर्स को मिली थी। फर्स्ट मैच में अगर देखोगे आठ विकेट थी पेसर्स को और सेकंड मैच में तीन विकेट थी पेसर्स को। अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे छः विकेट सेकंड इनिंग में पाकिस्तान वुमेन्स की गिरी थी, स्पिनर को एक विकेट था, पेसर्स को कोई विकेट नहीं था, पाँच रनआउट थे, रनआउट समझ सकते हो, पाँच रनआउट एक ही मैच में, बट एक ड्राई पिच आपको फिर से देखने को मिल सकती है। बात करते हैं वेस्ट इंडीज वुमेन्स की, तो कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही है दोनों मैचेस में। क्या बेंच भी ये दो प्लेयर्स है, ब्राइटनी कूपर और करिश्मा राम हेरक, क्या करिश्मा राम हेरक को चांस दिया जा सकता है, देखने लायक बनेगा। हुआ क्या है दोनों मैचेस में, तो हेली मैथ्यूज ने फर्स्ट मैच में रन बनाए थे, सेकंड मैच में नाइन ही रन बना पाई थी। डिएंड्रा डॉटी ने फर्स्ट मैच में थर्टी वन बनाए थे, सेकंड मैच में सेवनटीन की पारी रही थी। स्टेफनी टेलर दोनों मैचेस में फ्लॉप रही है, बट बहुत बढ़िया प्लेयर है, ट्राई जरूर करोगे। काइशोना नाइट ने थोड़े बहुत रन बनाए, twenty three plus fifteen run. C Nation ने फर्स्ट मैच में फोर्टीन बनाए थे, सेकंड मैच में ट्वेंटी एट बनाए थे, अच्छी पारी रही थी। काइसिया नाइट फिफ्टीन रन और thirty run plus wicket keeper, तो अच्छी फॉर्म में लग रही है काइसिया नाइट। बात करते बॉलिंग की, शमीला कॉनेल को फर्स्ट मैच में तीन विकेट थे, सेकंड मैच में कोई विकेट नहीं था, बहुत अच्छी बॉलिंग अब तक इन्होंने करी है। हेली मैथ्यूज को अब तक दो विकेट्स मिली है दो मैच में। अनीसा मोहम्मद को एक भी विकेट नहीं, आपके लिए बहुत अच्छी पिक रहेगी ग्रैंड लीग के लिए। शकेरा सलमान बॉलिंग अच्छी करी है, फर्स्ट मैच में चार ओवर में ट्वेंटी नाइन रन दिए थे, कोई विकेट नहीं था। सेकंड मैच में टू ओवर में सिर्फ सिक्स रन दिए थे, कोई विकेट नहीं था, इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। एलियन एली ने फर्स्ट मैच में दो विकेट थी, सेकंड मैच में इनको कोई विकेट नहीं मिला, बाकी इन्होंने बॉलिंग अच्छी करी है। स्टेफनी टेलर ने पांच ओवर डाले अब तक दो मैच में, बट इनको भी कोई विकेट नहीं मिली, इसी वजह से आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी पिक बनी है, कैप्टन जरूर ट्राई करोगे। दोस्तों पाकिस्तान वुमेन्स की अगर बात करें, कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही थी। मुनीबा अली के जगह पे इन लोगों ने सिदरा नवाज को खिलाया था पिछले मैच में, ठीक है। और अगर आप लोग देखोगे तो अगर कोई न्यू प्लेयर खेलता आपको दिखे तो मैं आपको अपडेट करूंगा, because ये ऑलरेडी सीरीज हार चुके हैं, तो हो सकता है कि बेंच पे से किसी प्लेयर को चांस दिया जा सकता है। हुआ क्या है दोनों मैचेस में, तो जवेरिया राव फ्लॉप रही, जवेरिया खान फ्लॉप रही है। ईरम जावेद ने पंद्रह बनाए थे जरूर पिछले मैच में, प्लस फर्स्ट मैच में ग्यारह रन बनाए थे। निदा दार ट्वेंटी नाइन की पारी रही थी पिछले मैच में, सिदरा नवाज ने सेवनटीन बनाए थे। आलिया रियाज एट रन और सेवनटीन रन, आयशा नसीम ने फर्स्ट मैच में बहुत अच्छी पारी खेली थी 45 की, बट सेकंड मैच में जीरो पे रन आउट हुई थी। फतीमा सना, इन्होंने रन बनाए फर्स्ट मैच में 24 रन और सेकंड मैच में 8 रन नोट आउट रही थी। अगर आप पिछला मैच देखोगे तो सिर्फ जवीरिया रॉप आउट हुई थी, बाकी सारे रन आउट हुए थे, सबके सब ये सारे के सारे रन आउट हुए थे पिछले मैच में, तो समझ सकते हो। बॉलिंग की बात करें डियाना बेग, दो मैच में इन्होंने दो विकेट्स निकाले, डेथ में बॉलिंग करती है तो उस हिसाब से विकेट ले जा ले जाती है। अनम अमीन हमारे लिए बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक रही थी पिछले मैच में, दो विकेट्स निकाले थे सेकंड मैच में, बहुत अच्छे, मतलब किसी ने भी लिया नहीं था और हम लोगों को बहुत अच्छा खासा इन्होंने पॉइंट डिफरेंस क्रिएट करवा दिया था। फतीमा सना अब तक चार विकेट्स निकाली दो मैच में, बहुत अच्छी बॉलिंग करी है। नासरा संधू को फर्स्ट मैच में एक विकेट था, सेकंड मैच में कोई विकेट नहीं था, ये भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है और आपके लिए बहुत ज़बरदस्त पिक साबित होगी because West Indies के सारे के सारे राइट हैंड बैट्समैन से उनके सामने नासरा संधू बहुत अच्छी बॉलिंग कर सकती है। निदा दार को तीन विकेट्स मिली, अच्छी बॉलिंग इनकी भी रही है। आलिया रियाज ने पिछले मैच में एक और डाला था, ग्यारह रन दिए थे। दोस्तों बना लेंगे स्मॉल लीग की टीम। सिद्रा नवाज और काइसिया नाइट दोनों आपको खेलती हुई दी गई। मैं यहाँ पे काइसिया नाइट के साथ जाऊँगा बिकॉज उन्होंने थोड़े बहुत रन भी बनाए हैं, प्लस आपको विकेट कीपिंग देंगी। तो सिद्रा नवाज को भी ट्राई कर सकते हो, पिछले मैच में कोई थोड़े बहुत रन इन्होंने भी रन बनाए थे, तो ये एक अच्छी प्लेयर है, ट्राई कर सकते हो। मैं अभी कल बैटिंग सेक्शन में चलते दियांड्रा डॉटिन, काइशोना नाइट दोनों को लेकर चलूँगा। काइशोना नाइट ने भी थोड़े बहुत रन बनाए, plus Deandra Dottin as opener अच्छा कर सकते, जरूरत पड़ने पर बॉलिंग कर लेती है। इरम जावेद वन डाउन आके कुछ फिफ्टीन रन बनाए थे पिछले मैच में, ठीक लगी थी। आयशा नसीम ने फर्स्ट मैच में बहुत ज़बरदस्त पारी खेली थी फोर्टी प्लस रन की, सेकंड मैच में जीरो रन पे और रन आउट हो गई थी, एक भी बॉल खेलने को इनको मिला नहीं था। जवेरिया खान बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर है, बट थोड़े क्रेडिट के भी इश्यूज है, दोनों मैचेस में ये फ्लॉप भी रही है। अगर ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहते हो बिल्कुल करना, बिकॉज हो सकता है कि आपको पच्चीस तीस रन की पारी खेलती हुई दिखे और बैटिंग सेक्शन में अगर कोई प्लेयर पच्चीस तीस रन बना के जा रहा है, मतलब आपके लिए बहुत अच्छा पिक साबित होगा ग्रैंड लीग के लिए, तो जरूर ट्राई करना। सी नेशन ने पिछले मैच में रन बनाए थे, इनको रोटेट करो ग्रैंड लीग में। जवेरिया रोप ओपन करेगी, ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा, फिर भी एक आध दो टीम में रोटेट कर सकते हो। बाकी नाहिदा खान माइट भी इस मैच में आपको खेलती हुई दिख सकती है, तो अगर खेलेगी ट्राई जरूर कर सकते हो। ओमेमा सोहेल एक अच्छी प्लेयर ओपनर है, थोड़ी बहुत बॉलिंग कर लेती है, इनके चांसेस बन सकते हैं इस मैच में खेलने के। चलते दोस्तों अभी के लिए क्या करते हैं, इरम जावेद को ही ले लेते, वन डाउन बैटिंग को आती है। अगर पहली बैटिंग आती है पाकिस्तान वुमेन्स की तो मैं आयशा नसीम के साथ जा सकता हूँ, ये चेंज मैं कर सकता हूँ। अभी के लिए इरम जावेद। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में Hayley Matthews, Nida Dar, Stafanie Taylor, all three important allrounders, तीनों को मैं लेके चलूँगा। Aliya Riaz batting plus bowling दोनों देती है, फर्स्ट मैच में बॉलिंग नहीं करी थी, सेकंड मैच में सिर्फ एक और बॉलिंग करी थी, तो यही दिक्कत है। बाकी थोड़ा क्रेडिट का भी इशू है, तो आप लोग को लेना है, बिल्कुल आप लोग ग्रैंड लीग में लेना, स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो बिकॉज बैटिंग भी दे सकती है, बॉलिंग भी दे सकती है। शिनेल हेनरी को मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, बॉलिंग अच्छी करती है बट अब तक इनको बॉलिंग नहीं दी गई है दोनों मैचेस में। बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं, शमीला कॉनेल, डियाना बेग, ठीक है, फतीमा सना, तीनों ने अच्छी बॉलिंग करी है, तीनों को लेके चलूंगा। इवन फतीमा सना ने तो बैटिंग भी बहुत अच्छी करी है, तो इनको अब लेके चलेंगे। डियाना बेग को ड्रॉप भी कर सकते हो, दो मैच में सिर्फ दो विकेट है, बट दिक्कत क्या है ना, ये डेथ में डालती है तो विकेट ले ही जाती है, मतलब दोनों मैचेस में विकेट इन्होंने इनको मिल ही गई है। बाकी इनको आप लोग ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। इनके जगह पर किसे ट्राई कर सकते हो मैं आपको आगे बताऊँगा। यहाँ पे ए एलिनी है, फर्स्ट मैच में दो विकेट थे, सेकंड मैच में कोई विकेट नहीं था, फिर, फिर, फिर भी ट्राई कर सकते हो बिकॉज डेथ में बॉलिंग कर सकती है।
ए अमीन है, इनको मैं लेके चलने वाला हूँ फिर से। फर्स्ट मैच में फर्स्ट मैच में भी लिया था, सेकंड मैच में भी लिया था। फर्स्ट मैच में विकेट नहीं थी, सेकंड मैच में दो विकेट्स थे, ठीक है। तो मैं फिर से इनके साथ जाऊंगा, इनको मैं बैक करूंगा। शकीरा सेलमन इनको ग्रैंड लीग में ट्राई करना, दो मैच में इनको कोई विकेट नहीं मिला है। मैंने आपको फर्स्ट मैच में भी बोला था, मैंने सेकंड मैच में भी बोला था कि ये पर मैच विकेट्स नहीं लेती है, ठीक है। तो ये थोड़ा देख के चलोगे। हाँ, दो मैच में विकेट्स नहीं हो सकते, आपको इस मैच में विकेट लेती हुई दिखे। नासरा संधू बहुत अच्छी ग्रैंड लीग पिक है, स्मॉल लीग में भी आपको ना वो डिफरेंशियल प्लेयर का काम करती हुई दिखेगी। जिस तरीके से हम लोगों ने पिछले मैच में ए अमीन को ट्राई किया था, आप लोग इस मैच में नासरा संधू को ट्राई कर सकते हो। हो सकती है आपको ये विकेट लेके लेती हुई दिखे, बिकॉज दोनों का ऑलमोस्ट सेम रोल है, दोनों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, दोनों विकेट टेकर्स है, तो ट्राई जरूर कर सकते हो। Anisa Mohammed highest wicket taker in women's cricket T twenty T twenty I में, इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, अच्छी बॉलर है, जरूर ट्राई कर सकते हो, ठीक है। बाकी I don't think कोई भी खेलेगा अभी के लिए। मैं ए अमीन को साथ जाऊंगा, हो सकता है मेरे फाइनल टीम में मैं डियाना बेग को ड्रॉप करके नासरा संधू को ले लूँ, ये चेंज मैं कर सकता हूँ अभी के लिए डियाना बेग। और दोस्तों कुछ इस तरीके से बनेगी हमारी स्मॉल लीग की टीम। अब यहाँ पे बात आती है कैप्टन वाइस कैप्टनसी किस तरीके से कर सकते हो। देखो ये दो पिक्स आपके मस्ट है और थर्ड पिक फतिमा सना निकल के आ रही, जिस तरीके से उन्होंने बॉलिंग प्लस बैटिंग करी है दोनों मैचेस में, पब्लिक इनको कैप्टन वाइस कैप्टन करके आ सकती है। और पिछले मैच में जो ग्रैंड लीग विनर थे उनका कैप्टन वाइस कैप्टन ये दोनों थे, फतिमा सना और निदा दार। तो देख के चलोगे पब्लिक फतिमा सना को स्मॉल लीग में भी कैप्टन वाइस कैप्टन करके आ सकती है। इन तीनों के अलावा डिएंड्रा डॉटिन और स्टेफनी टेलर, ये दो आपके लिए बहुत अच्छे पिक्स रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए ग्रैंड लीग के लिए, ठीक है। इनको दोनों को ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई करना। अभी के लिए क्या करो, मैं अभी के लिए मेरी कैप्टनसी दे रहा हूँ हेली मैथ्यूज़ को और मेरी वाइस कैप्टनसी दे रहा हूँ मैं निदा दार को। मैं एक्चुअली रिवर्स करना चाहता था, निदा दार को कैप्टनसी देके हेली मैथ्यूज़ को मैं वाइस कैप्टनसी देना चाहता था, बट मैं अभी अभी के लिए वेस्ट इंडीज वुमेन्स को फेवर करूँगा और कैप्टनसी भी मैं हेली मैथ्यूज़ को देना चाहता हूँ। फाइनल टीम में चेंजेस हो सकते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया है। ग्रैंड लीग ट्राई कर सकते हो, कैप्टन वाइस कैप्टनसी रोटेट करके स्टेफनी टेलर पे फोकस करना, डिएंड्रा डॉटिन पे फोकस करना, स्पेशली ग्रैंड लीग में इनको कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई कर सकते हो। जो मैंने बाकी आपको डिफरेंशियल प्लेयर्स बताए उनको रोटेट जरूर करके चलना। दोस्तों दोनों टीम्स में चेंजेस एक्सपेक्टेड है, तो फाइनल टीम हमारी मिलेगी Telegram Channel पे, प्लेइंग इलेवन के अकॉर्डिंग, टॉस के अकॉर्डिंग, पिच रिपोर्ट पिच रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। तो Telegram Channel से जरूर ज्वाइन हो जाना। Telegram Channel की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.